हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, पावर सेक्टर, रेलवे सेक्टर की वीडियो हमने बनाई और उसके बाद आप लोगों ने देखा कि उसमें बहुत गेम चेंज हुआ, काफी मूवमेंट हुआ और वहीं पर अब एक ऐसा सेक्टर है जो एक बड़ा गेम करने के तैयारी में है, तो वो सेक्टर है chemical sector. उसके बारे में आज हम बात करेंगे। यहां पर chemical sector को अगर ओवरऑल मार्केट से कंपेयर करें तो पिक्चर बिल्कुल अलग दिखती है। जहां पर सेक्टर जैसे IT, pharma, mid cap, metals, FMCG अपने नए हाई को टच कर रहे हैं, वहीं पर केमिकल में मंदी बनी हुई है और मेजर स्टॉक अपने लास्ट टू ईयर से वहीं पर खड़े हैं। तो ऐसे में ये देखना जरूरी है कि क्या रीजन है इसके पीछे का, गवर्नमेंट क्या कर रही है इसके लिए, क्या अब केमिकल के स्टॉक एक नया बॉटम बनाकर तेजी की तैयारी कर रहे हैं। तो इन सारे सवालों के जवाब को आज की वीडियो में हम शुरू करेंगे और तब कुछ स्टॉक को भी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। आईपीओ की किसी भी जानकारी के लिए हमारे व्हाट्सएप या Telegram से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहीं पर क्रिसमस धमाका ऑफर, 25 दिसंबर की master class, future and option सीखेंगे, इंट्राडे स्विंग बिंदास कर पाएंगे और जिस तरीके से मैं स्टॉक सेलेक्ट करता हूं और वो मेगा ब्लास्ट होते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से आप कर पाएंगे। तो nine seven zero eight zero nine four three two one पे कीजिए कॉल और अपनी सीट को बुक कीजिए, क्योंकि सीखेंगे तभी कमाएंगे और आपको एक बेहतरीन नजरिया मिलेगा। 19 साल का मेरा एक्सपीरियंस मिलेगा कि मैं कैसे करता हूं, बिल्कुल आप वैसे ही करेंगे, क्योंकि बच्चों की तरह ट्रेड करने से या दिन भर मार्केट देखने से पैसा नहीं बनता है। तो क्या है एडवांस प्रेडिक्शन, किस तरीके से रात में ही आप स्टॉक सेलेक्ट कर पाएंगे, सब कुछ सिखाने वाले हैं। तो लिमिटेड सीट है, जल्दी से कॉल कीजिए। तो शुरू करने से पहले ये देख लेते हैं कि मेजर केमिकल स्टॉक का रिटर्न क्या है इन लास्ट के 4 सालों में। deepak nitrite 3% का return, Navin fluorine minus ten percent का return, Laxmi Organics minus thirty three percent का return, Aarti industry minus twenty nine point seven percent का return, Tata chemical minus sixteen point one percent का return, Balaji amines minus twenty seven point nine percent का रिटर्न। ये रिटर्न दिसंबर 2021 से दिसंबर 2023 के बीच के हिसाब से निकाले गए। साथ ही अगर लास्ट एक साल का रिटर्न देखेंगे तो 40 से 50% तक आप केमिकल स्टॉक डाउन पाएंगे। फिर वहां से ये रिकवरी हुई है, जिसके कारण कुछ हमें ऐसा लग रहा है कि अब यहां से माहौल बन सकता है। वहीं पर एक और इंटरेस्टिंग डेटा है, अगर ये पिछले 2 साल के पीछे चले जाएं, मतलब 2 साल से और भी पीछे चले जाएं, तो रिटर्न देखकर इंसान मालामाल और दीवाना हो जाएगा। deepak nitrite 778% का रिटर्न, नवीन फ्लोरीन 329% का रिटर्न, लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स 216% का मार्च 2021 से, क्योंकि नया लिस्टिंग है ना। आरती इंडस्ट्री 166% का रिटर्न, केमी, टाटा केमिकल 262% का रिटर्न, बालाजी अमीन्स 1382% का रिटर्न है, जो कि शुरुआत से है, सिर्फ 2 साल को छोड़ दिया गया। तो रिटर्न तो आपने देख लिया, तो आपको किस शेयर ने आज तक सबसे ज्यादा रिटर्न दिया है कमेंट में जल्दी से बता दीजिए।
वैल्यूएशन आप देखेंगे तो उस समय बहुत काफी हाई हो गए थे, राइट। ये जो तेजी हुई थी लास्ट दो साल से पहले वाली बात कर रहा हूं, और मार्केट को बहाना चाहिए था वैल्यू एडजस्ट करने के लिए, और वहां पर कुछ वैलिड रीजन बने जिसके कारण केमिकल शेयर डाउन हुआ। कोविड के टाइम पे एक शार्प जंप हुआ था इंडियन केमिकल कंपनी की डिमांड में, क्योंकि चाइना में सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन हुए थे उस टाइम, जिससे वहां की काफी chemical industry बंद हो गई थी और इसी के कारण हमें वो 2019 के बाद रैली देखने को मिली। और ग्लोबल डिमांड 2021 के बाद स्लो डाउन हुआ केमिकल का, और इसी वजह से रेवेन्यू ग्रोथ कम हुआ कंपनी का और वो स्टॉक के प्राइस पर इफेक्ट किया। कोविड के टाइम केमिकल कंपनी का margin low cost raw material की वजह से काफी बूस्ट हुआ था, लेकिन अभी जैसे ग्लोबल इन्फ्लेशन का प्रॉब्लम आया तो रॉ मटेरियल का कॉस्ट भी बढ़ा और मार्जिन पर इंपैक्ट भी हुआ। रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से क्रूड ऑयल के प्राइस नई ऊंचाई को छू रहे थे। ऐसे में केमिकल कंपनी कुछ ना कुछ ऐसे प्रोडक्ट यूज करती है जिसमें क्रूड ऑयल के डेरिवेटिव जैसे benzene, toluene, propylene, phenyl hydrazine और फ्लॉस्पर जैसी प्रोडक्ट यूज करते हैं, बट क्रूड ऑयल के प्राइस बढ़ने से इनके भी प्राइस बढ़े तो प्रॉफिट मार्जिन पर निगेटिव इंपैक्ट दिखा। तो इससे आप ये समझ गए कि सबसे पहले तो रैली क्यों हुई थी, वैल्यूएशन महंगा हो गया था, फिर उसके बाद जो chemical sector में गिरावट हुई वो क्यों हुई, ये दोनों बातों को हमने कवर कर लिया। अब हमें चलना है गवर्नमेंट क्या कर रही है इसको समझने के लिए, लेकिन उसको समझने से पहले chemical industry को समझ लेना जरूरी है, क्योंकि इसको बिना समझे, यानी मतलब हम किसी भी सेक्टर में पैसा लगाते हैं तो उस सेक्टर की क्या इंपॉर्टेंस है ये हमें पता चलनी चाहिए, हमें मालूम होना चाहिए, तभी हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। बिना उस सेक्टर के इंपॉर्टेंस को समझे अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो हम कभी पैसा नहीं कमा सकते। और सेक्टर पता चलता है तो हमें कंपनी का फ्यूचर पोटेंशियल पता चलता है और शेयर में गिरावट होने पर भी डर नहीं लगता है। chemical industry की बात करें तो हाईली डाइवर्सिफाइड सेक्टर है ये, जहां पर अस्सी हज़ार से ज़्यादा प्रोडक्ट को ये कवर करते हैं। इंडिया के पास 200 से ज़्यादा national laboratories and 300 R and D centre है। ग्लोबल पोजीशन की बात करें तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट कंज्यूमर है पॉलीमर का और फोर्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है एग्रोकेमिकल का, सिक्स्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है केमिकल का और इंडिया chemical industry seven percent contribute करती है इंडिया की जीडीपी में, भूलिएगा मत। करंट एस्टिमेशन की बात करें तो 220 बिलियन डॉलर था 2022 में और ये एस्टिमेटेड है कि 2025 तक 300 बिलियन डॉलर हो जाएगा, 1 ट्रिलियन डॉलर 2040 तक हो जाएगा। तो यानी एक ट्रिमेंडस ग्रोथ की कहानी है chemical industry में, ये तो भैया एकदम दिमाग में छाप लीजिए। और जब ट्रिमेंडस ग्रोथ की कहानी हो तो जब किसी सेक्टर का सबसे बुरा टाइम चलता है वो होता है इन्वेस्टर के लिए एक अच्छा टाइम। 2030 तक India 80% of the household middle income group की होने वाली है और जैसे जैसे ये मिडिल क्लास का अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है वैसे वैसे personal care, agrochem, food, paint की डिमांड बढ़ रही है। इसलिए डोमेस्टिक chemical sector के स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइज 18 से 23% तक का रेवेन्यू ग्रोथ दिखाए हैं दो हज़ार बाईस में, जिससे डोमेस्टिक डिमांड बढ़ी और ये एंटिसिपेटेड है कि 2040 तक ये वन ट्रिलियन डॉलर का हो जाएगा। तो अब गवर्नमेंट का प्लान क्या है, क्योंकि अब समझ तो गए हो कि ये सेक्टर कितना इंपॉर्टेंट है और गवर्नमेंट अब इस दिशा में क्या कर रही है। तो वीडियो को लाइक करके मोटिवेट कर दीजिए, बहुत अच्छा लगता है जब आपका लाइक आता है और हमारा दिल करता है और बेहतर से बेहतर कंटेंट आपको दे सके। तो बजट 2023-24 के अकॉर्डिंग इंडियन गवर्नमेंट ने 20.93 ट्रिलियन डॉलर का एलोकेशन किया था department of chemical and petrochemical में, और 2034 तक विजन सेट किया गया है केमिकल और पेट्रोकेमिकल सेक्टर में, जिससे डोमेस्टिक प्रोडक्शन इंप्रूव होगा और इंपोर्ट रिड्यूस होंगे, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आएगी। गवर्नमेंट ने 100% एफ डी आई अलाउड किया हुआ है chemical sector में। तो अप्रैल 2023 में कैबिनेट ने नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी को मंजूरी दी, जिससे मेडिकल डिवाइस सेक्टर में ग्रोथ होगी। Four P C P I R petroleum, chemical and petrochemical investment region setup किए गए हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक पी एल आई भी लॉन्च की है, जिससे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट को बढ़ावा मिलेगा। गवर्नमेंट ने 100% एफ डी आई का इन्वॉल्वमेंट अलाउ किया है केमिकल में। एफ डी आई का कैश इनफ्लो 2023 तक जून में 21.4 बिलियन डॉलर था। इसके अलावा 107.38 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट होना है इंडियन केमिकल और पेट्रोकेमिकल सेक्टर में 2025 तक। अब ऐसे में ये तो क्लियर है कि इतने सारे प्लान हैं सरकार के, और जैसा एफडीआई का इन्वॉल्वमेंट है और जिस तरह की डिमांड है हमारे लाइफ में केमिकल का इन्वॉल्वमेंट है, ये इंडस्ट्री ग्रो करेगी। तब सवाल आता है कि ऐसे कौन से स्टॉक हैं जिनको हेल्प मिलेगी इस रैली में, राइट? वही तो देखना है ना, क्योंकि सारी चीज़ों को समझ गए, सारी चीज़ों को जान गए, तो वहाँ पे कुछ केमिकल के सेक्टर, अ, स्टॉक आते हैं जिनको की प्लेयर कहा जाता है। की प्लेयर में deepak nitrite, Navin fluorine, Pidilite, tata chemical जैसे शेयर आते हैं यहाँ पर, जो लीडर कह लीजिए, दिग्गज कह लीजिए, इस तरह के शेयर होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कुछ ऐसे स्टॉक पर फोकस करेंगे जो वैल्यूएशन वाइज अभी अच्छे हैं और एफडीआई का इन्वॉल्वमेंट भी ज़्यादा है। वहाँ पर फिनोटेक्स केमिकल की बात करें तो स्पेशलिटी केमिकल बिजनेस में इन्वॉल्व है। टेक्सटाइल, कंस्ट्रक्शन, फर्टिलाइजर, लेदर और पेंट इंडस्ट्री में इनके प्रोडक्ट का यूज़ होता है। 70 कंट्री से ज़्यादा जगह प्रेजेंस है इनकी, जहाँ पे 23% टोटल रेवेन्यू आता है। बाकी का 77% रेवेन्यू डोमेस्टिक मार्केट से आता है। पिछले पाँच साल में कंपनी ने 31.1% सीएजीआर का प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है। ओपीएम परसेंटेज मार्च 2022 में 19% था, जो कि अब 25% हो गया है, और ओपीएम परसेंटेज का बढ़ना बहुत बेहतरीन चीज़ होती है। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। तो ये है एक पहली company as per valuation wise. Deepak nitrite की बात करें तो 1970 में शुरू हुई थी कंपनी, स्पेशलिटी केमिकल के मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है। रेवेन्यू ब्रेकअप देखें तो 78% डोमेस्टिक रेवेन्यू है, बाकी का 22% एक्सपोर्ट से आता है। फाइनेंशियल ईयर 2024 से 2026 तक कंपनी 2600 करोड़ का कैपेक्स करेगी। वो expansion of existing product, capacity creation और रेवेन्यू जनरेशन पे फोकस करेंगे। कंपनी ने अपने डेट को बहुत रैपिडली रिड्यूस किया और ऑलमोस्ट डेट फ्री होने के कगार पर खड़ी है।
यहाँ पर एफआईआई का स्टेक इसमें कम हुआ है, वहीं पर डीआईआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है। तीसरे स्टॉक पे बात करते हैं तो टाटा ग्रुप की company Tata chemical speciality chemical business में है। Tata chemical third largest soda ash producer है ग्लोबली और सिक्स्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सोडियम बाइकार्बोनेट की। साथ ही साथ कंपनी सोडा ऐश की कैपेसिटी को बढ़ा रही है, जिसके लिए ऑलरेडी 2300 करोड़ का कैपेक्स कर चुकी है कंपनी और मार्च 2024 तक 600 करोड़ का कैपेक्स और होना बचा हुआ है। वैल्यूएशन वाइज देखें तो इंडस्ट्री का पी 31.2 का है, वहीं पर स्टॉक का पी सिर्फ 13.1 का है, भूलिएगा मत। एफ I और डी I की कंबाइंड स्टेक देखें तो 35% की है, जिसमें रिसेंटली डी I ने 1% स्टेक इंक्रीज किया है। अब साथ ही दो ऐसी कंपनी को देखेंगे जहां quarterly result Q on Q basis पर कम हुए हैं, लेकिन वैल्यूएशन वाइज अच्छे हैं। एक है GSCL company chemical business के साथ साथ यार्न बिजनेस और कंज्यूमर प्रोडक्शन बिजनेस में भी इन्वॉल्व है, लेकिन मोस्टली रेवेन्यू केमिकल बिजनेस से आता है। 98% का रेवेन्यू केमिकल से और कंज्यूमर प्रोडक्ट से 2% का रेवेन्यू आता है। अगर जियोग्राफिकल स्प्लिट की बात करें तो 96% डोमेस्टिक बिजनेस और 4% एक्सपोर्ट का बिजनेस, यानी देसी बिजनेस ज़्यादा है। पी पे बात करें तो इंडस्ट्री पी 31.4 है और कंपनी का पी सिर्फ 6.03 है, ये भूलिएगा मत। कंपनी ने काफ़ी हद तक अपने डेट को कम किया और इसी वजह से इनका कैश फ्लो भी निगेटिव है। लास्ट में कुछ क्वार्टर में नंबर थोड़े खराब हुए हैं कंपनी के, लेकिन अगर 5 साल में देखेंगे तो 25% के सीजीआर से एक गुड प्रॉफिट ग्रोथ डिलीवर किया है और इसके साथ ही कंपनी अपने शेयर होल्डर को 17.6% का डिविडेंड पे आउट भी मेंटेन कर रही है। एफ I और डी I I की कंबाइंड होल्डिंग 35% की, जिसमें एफ I I 25% से ज़्यादा इन्वेस्टेड हैं इस शेयर में। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं फाइन ऑर्गेनिक्स की। कंपनी इंडिया की लार्जेस्ट और वर्ल्ड की टॉप 6 मैन्युफैक्चरर है ऑलियो केमिकल बेस्ड एडिक्टिव में। ये chemical basically food preservation, cosmetic और कोटिंग में यूज होते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क देखें तो 75 से ज़्यादा कंट्री में है, वहाँ पर अपने प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। रेवेन्यू स्प्लिट देखेंगे तो 39% डोमेस्टिक से और 61% एक्सपोर्ट से आता है, जिसमें कंपनी ने एक्सपोर्ट पर ज़्यादा फोकस किया हुआ है। कंपनी ने अपने डेट को एकदम कम कर दिया और लगभग खत्म होने के स्टेज पे है। क्वार्टरली रिजल्ट जरूर थोड़े से कम आए हैं कंपनी के, लेकिन लास्ट 5 साल का सीएजीआर प्रॉफिट देखें तो 45.4% से इंक्रीज हुआ है। तो ये वो स्टॉक है जहां पर हमें ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में chemical industry आपको बहुत बेहतरीन रिटर्न दे सकती है। तो chemical industry पे नज़र रखिएगा, जिसको हम 2024 के नज़रिए से देख रहे हैं वो आपको एक बेहतरीन रिटर्न के नज़रिए में हो सकता है। तो आपको अपनी स्टडी करनी है और देखनी है कि कहाँ पे पैसा बन सकता है। वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए और प्यार दीजिए। Thank you so much.